अनिल जी, आप मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ
जी बताइए।
कि आतंकी हमले में जो हमारे नौजवान शहीद हुए हैं, उनके विषय में आप क्या कहना चाहते हैं?
जी। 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 जी।
उनके आज जो है उनके घर काफ़ी जो होता है दुखदाई मातम छाए हुए हैं, कितनी बहनें जो हैं जो विधवा हो गई हैं, कितने जो है बच्चे अनाथ हो गए हैं, उनके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी।
देश को कैसा, सरकार को कैसा कदम उठाना चाहिए उनके विषय में?
देखिए, इसमें तो कहने की बात यह है कि आपको ज़्यादा नहीं बताने की बात है, क्योंकि हमारे मीडिया प्रभारी और हमारे जो सोशल मीडिया वर्क वाले हैं, उन लोगों ने रात से ही मैसेज दे रहे हैं, रात से ही न्यूज़ पे, टीवी चैनल पे वगैरह वगैरह करके देखने के लिए मिल रहा है।
जी। जी जी।
इसमें ज़्यादा बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यह चाहता हूँ, बहुत ही दुख की बात है, आज सुबह से ही हम ये देख रहे हैं कि पूरे भारत में मातम छाई हुई है, शोक मनाया जा रहा है। इससे बड़ा दुखी मेरे भारत के लिए कुछ हो ही नहीं सकता है, इससे बढ़ के दुख कुछ तो हो ही नहीं सकता है मेरे भारत के लिए। जो हमारे 40 से 41 नौजवान साथी मारे गए और इतने ज़्यादा उसमें घायल हैं। और मैं इस पे ये कहना चाहता हूँ कि मेरे हिंदुस्तान में तो कहने के लिए कहा जाता है कि मेरे नौजवान साथी हैं, उन नौजवान साथियों को बड़े-बड़े हथियार दिए जा रहे हैं, नाम बड़े दिए जा रहे हैं, लेकिन उनको पावर बड़ा नहीं दिया जा रहा है।
जी।
आया समझ में?
जी जी जी। ये तो केंद्र सरकार को जो है या उठाना चाहिए कदम।
तो आप जी हाँ, मैं वही चाहता हूँ कि ये जो संविधान में या किसी पेपर पत्रिका आदि में दर्शाया गया है, इसको उसमें से संशोधन किया जाए। और हमारे जो आर्मी सेना है और जो फौज हैं, जो सैनिक हैं, जो रात दिनों एक करके मेरे भारत के लिए अपनी जान पे खेल रहे हैं, उनको केवल हथियार ना दे करके उनको ज़्यादा से ज़्यादा पावर दिया जाए, हथियारों को केवल दिखावे के लिए ना दिया जाए। मैं केंद्र सरकार से ही आग्रह करूंगा, यदि मेरा बात यहाँ मोदी सरकार तक पहुँचे तो मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से मैं यह चाहूँगा कि वह हमारे भारत के सैनिकों को इतना पूर्ण आज़ादी दे दें, संपूर्ण आज़ादी दे दें, ताकि हमारे सैनिकों से लोगों को दहशत मचे कि उनको भारी छूट मिल गई है।
अनिल जी, मैं ये कहना चाहूँगा, मोदी जी कहे हैं जे पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ेगा और हाथ में कटोरा आ जाएगा।
जी। कहे हैं। जी जी, कहा गया है,
लेकिन करनी और कथनी में कुछ अंतर होती है, ऐसा क्या होने वाला है?
एकदम एकदम बिल्कुल अंतर होने वाला है, जो कि जुबानों से कहा जाता है, जुबानों से कहा जाता है, न कि जुबानों से नहीं, पेपर पत्रिकाओं के माध्यम से नहीं, उनको फुल आदेश दिया जाए कि जाओ, जिस तरह मेरे भारत में उन लोगों ने आक्रमण किया है, उन लोगों ने घुसपैठ करके किया, तो आप लोग सामने से मारने का प्रयास करो, ताकि उन लोगों को एहसास हो, दहशत में मचे, ताकि मेरे भारत के जो सैनिक बल है उनसे उनको दहशत मच जाए पाकिस्तान वालों को, ताकि वह ऐसा कदम उठाने पे उनका रोम रोम कांप जाए। मैं यह चाहता हूँ। और इस पे कोई विचार आपका हो तो आप पूछने का जो प्रयास कीजिए, मैं बताना चाहता हूँ आपको।
नहीं, अब मैं पूछना चाहता हूँ, ये पाकिस्तान जो है बार बार जो होता है आतंकी हमले करता जा रहा है। एक बार मोदी जी के जो है शासनकाल में जो सर्जिकल स्ट्राइक जो किए थे, उसमें जो होता है वास्तव में जो है शहीदों का कुछ सिर आया था, पाकिस्तानी सैनिकों का कुछ सिर आया था, लेकिन उसके बाद जो होता है यह बस उतना ही कर करके उसको छोड़ दिया गया।
जी हाँ, बिल्कुल आता जी।
अगर वह शायद आगे उस पर चिंतन अगर किए होते तो शायद आज यह घटना नहीं घटती।
जी।
क्या इसमें आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, सबसे सबसे बड़ी कमजोरी यह मेरे भारत का है कि हमारे भारत को जो बताया ना कि उन लोगों को स्वतंत्रता नहीं दी गई है, केवल हथियार दी गई है, सबसे बड़ी कमी। और उनको पाने पे यहाँ के लोग बंधक में है, हमारे सैनिक जो है बंधक में है कि हमारे प्रधानमंत्री, हमारे रक्षा मंत्री, हमारे गृह मंत्री आदेश करेंगे तो हम अपने फायर करेंगे, लेकिन हमारे जो हिंदुस्तान के लोग हैं इसलिए मार खा जा रहे हैं। और जो आतंकी हैं, आतंकियों को यह नहीं है कि किसी से आदर्श लेना है, किसी से पूछना है, उन लोगों को पूरी स्वतंत्रता है, पूरी आज़ादी है, ताकि मारो या मरो, लेकिन हमारे भारत के सैनिकों को इसी से बांध दिया गया है, इसलिए यह हमेशा हमेशा मारे जा रहे हैं। नहीं तो एक आतंकी कभी ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे इतने सैनिकों पे ढेर हो सकता है, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि इनकी पूरी आज़ादी नहीं दी गई है। नहीं तो हमारा एक सैनिक यदि पूरी आज़ादी दे दिया जाए तो हमारा एक सैनिक पाकिस्तान के लिए बहुत भारी पड़ सकता है।
लेकिन राजनीतिक दलों को भी इसमें आगे आना चाहिए सभी को, क्योंकि ये राजनीति की बात नहीं है, यहाँ जो है देश की बात है।
जी। जी हाँ।
मैंने कल टीवी पर देखा, राहुल जी ने जो है मोबाइल, वहाँ फ़ोन आ रहा था, उनके मोबाइल पर फ़ोन बज रही थी, रिंग हो रही थी, और वहाँ टिक टिक जो होता है उसको रिसीव कर रहे हैं, सुन रहे हैं।
जी हाँ जी हाँ। जी हाँ।
ऐसे देखने पर पता चल रहा है जो वास्तव में फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो ऐसे राजनीति जो दल हैं सबको एकजुट होने की ज़रूरत है, तभी तो यह देश अकेले नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं मान रहे हैं।
जी हाँ।
लेकिन कहा जाता है कहावत अकेले चना भाड़ नहीं फोड़ती।
भाड़ नहीं फोड़ सकती है, भाड़ नहीं फोड़ सकती है।
हाँ, तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए देखिए, ये मैं जानना चाहता हूँ कि मेरा भारत ऐसा देश है जैसे एक माला को तैयार किया जाता है, उस माले में बेली, चमेली, गुलाब, कमल, जो भी कुछ होता है सब एक माले में तैयार किया जाता है।
जी।
मेरे भारत में अनेकों अनेक प्रकार के जातियां पाए जाते हैं, जो कि एक माले में गूंथ करके हमको जिंदगी जीने के लिए बापू ने या हमारे महान व्यक्तियों ने, हमारे ऋषियों ने सिखाया भारत में। लेकिन आज इसमें जो आतंकी घटना घटा हुआ है, इसमें न कि राजनीति नहीं होना चाहिए। जो भी राजनीतिक दल के लोग हैं सब लोग एकत्रित हों, एक मुष्ट हों और एक साथ लड़ें, ताकि आतंक दहशत में मच जाए कि हिंदुस्तानियों में एकता आ गई है। और देखिए, पहले जो हमारे भारत में गुलामी लाए थे, गुलाम बनाए थे। इस चीज़ को जानते थे वह कि इन लोगों में फुटमत है, फूट डालो राज करो। आज आतंकी को भी यह पता है कि हिंदुस्तान में फूट डालो राज करो है, इसलिए वह हमारे कमजोरी को जानते और मजबूती बना लेते हैं।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपको यह बताने के लिए।